गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। इस वीडियो में आज हम कालीबंगा के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, मैंने सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में पहले काफ़ी कुछ पढ़ाया है और सिंधु घाटी सभ्यता के नगर हैं जिनमें जैसे हड़प्पा है, मोहनजोदड़ो है, चन्हुदड़ो है, लोथल है, इन सब के बारे में बताया है। और जो कालीबंगा ये भी सिंधु घाटी सभ्यता एक महत्वपूर्ण नगर ही था जिसके बारे में हम अभी पढ़ेंगे। तो इन सब के बारे में पढ़ने से पहले आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको नए नए वीडियोस प्राप्त हो सके। और एक बात मैं आपको बताऊंगी कि जो सिंधु घाटी सभ्यता है यह है आद्य ऐतिहासिक काल का एक पार्ट है। और आद्य ऐतिहासिक काल वह काल था जिसमें पुरातात्विक और साहित्यिक स्रोत मिले हैं, लेकिन साहित्यिक स्रोत को पढ़ा नहीं गया, ठीक है ना। तो जो सिंधु घाटी सभ्यता है यह है कांस्य युगीन सभ्यता थी। कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता कौन सी सभ्यता थी, वह थी कांस्य युगीन सभ्यता। और कांसा किससे मिलकर बना है, तो कांसा है वह है तांबा प्लस टिन। तो कांसा किस धातु से मिलकर बना है, तांबा प्लस टिन से मिलकर बना है, ठीक है। तो देखिएगा कालीबंगा के बारे में। सिंधु घाटी सभ्यता का महत्वपूर्ण स्थल कालीबंगा राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में स्थित है। यह स्थान प्राचीन काल की नदी सरस्वती, जो कालांतर में सूख कर लुप्त हो गई थी, के तट पर स्थित था। यह नदी अब घग्घर नदी के रूप में है। ऋग्वेद में जिन नदियों का जिक्र किया गया है उनमें सबसे प्रमुख नदी सरस्वती नदी को माना गया है। इस नदी का ऋग्वेद में नाम नदी तमा मिलता है और नदी तमा का अर्थ क्या होता है, नदियों में श्रेष्ठ। कालीबंगा के बारे में सबसे पहले टेसीटोरी ने बताया था और इसकी खोज सबसे पहले अमलानंद घोष ने उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में की थी। बीके थापर व बीबी लाल ने 1961 से उन्नीस सौ उनहत्तर में यहाँ उत्खनन का कार्य किया। तो कालीबंगा की खोज किसने करी? अमलानंद घोष ने। कब करी? उन्नीस सौ तिरपन में। और यहाँ पर उत्खनन का कार्य किसने किया? बीके थापर व बीबी लाल ने। कब किया? उन्नीस सौ इकसठ से उनहत्तर तक, ठीक है। कालीबंगा से दो टीले प्राप्त हुए हैं। ये टीले सुरक्षा दीवारों से घिरे हुए हैं। पश्चिम की ओर का टीला छोटा तथा पूर्व की ओर का टीला बड़ा है। पश्चिम के टीले को प्रथम कालीबंगन नाम दिया गया है।
तो जो पश्चिम की ओर जो छोटा टीला था वहाँ पे राजा रहता था, राजा का निवास होता था, और जो पूर्व की ओर टीला है वह बड़ा टीला था, यहाँ पे जनता का निवास होता था। और पश्चिम टीले को क्या कहा गया है? प्रथम KALIBANGAN. अब देखिएगा प्राक हड़प्पाकालीन कालीबंगा अर्थात हड़प्पा सभ्यता से भी पहले की कालीबंगा। तो हम कह सकते हैं कि कालीबंगा जो स्थल है वह है हड़प्पा सभ्यता से भी पहले का है, यहाँ से पहले के साक्ष्य भी प्राप्त हुए हैं। तो यहाँ से प्राक हड़प्पा के अवशेष प्राप्त हुए हैं, जैसे तीन अनुपात दो अनुपात एक अनुपात की ईंटें प्राप्त हुई हैं। लाल अथवा गुलाबी रंग के मृदभांड, पेंदीदार तथा संकरे मुंह के घड़े, साधारण तस्तरियां, खुद कुछ बर्तनों पर काले रंग में ज्यामितीय अभिप्राय चित्रित हैं। यहाँ के भवनों में कच्ची ईंटों का प्रयोग किया गया है। तांबे से बनी चूड़ियां, शंख, कार्निलियन तथा तांबे के मन के पक्की मिट्टी की चूड़ियां, मिट्टी के खिलौना गाड़ियां आदि पाषाण उपकरण यहाँ से मिले हैं। इस स्तर की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता एक जुते हुए खेत की प्राप्ति है। इसमें आड़ी तिरछी जुताई की गई है। लकड़ी को कुरेद कर नाली बनाने का साक्ष्य भी कालीबंगा से ही मिला है। यहाँ से बेलनाकार तंदूर मिला है। कालीबंगा के प्राक हड़प्पा स्थल की खुदाई से पांच निर्माण स्तरों का पता चलता है। तो ये तो था आपका प्राक हड़प्पाकालीन कालीबंगा। अब देखते हैं हड़प्पाकालीन कालीबंगा। तो हड़प्पाकालीन अर्थात सैंधव सभ्यता का कालीबंगा कैसा था, कौन कौन से साक्ष्य मिले हैं यहाँ से। विकसित हड़प्पा चरण में कालीबंगा से खेतों की जुताई, मिश्रित कृषि, चार अनुपात दो अनुपात एक के अनुपात की पक्की ईंटों का प्रयोग एवं अग्निकुंडों के साक्ष्य पाए गए हैं। कालीबंगा से काले रंग की चूड़ियां मिली हैं, जिनसे इसका नाम कालीबंगा पड़ा। और हड़प्पाकालीन कालीबंगा से सात अग्निकुंड प्राप्त हुए हैं। यहाँ से बुत्रोफेदन प्रकार की लिपि, कांसे का बैल, मानव धड़, छह प्रकार के मृदभांड और तीन प्रकार की कब्रें प्राप्त हुई हैं। यहाँ से भूकंप आने के साक्ष्य भी मिले हैं। कालीबंगा से ईंटों से निर्मित चबूतरे, बेलनाकार मुहरें, सेल खड़ी से बनी मुहरें, अन्नागार, अलंकृत ईंट आदि महत्वपूर्ण साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। तो जो कालीबंगा से बेलनाकार मुहरें प्राप्त हुई हैं उनसे हम अंदाजा लगा सकते हैं कि ये कालीबंगा ये मेसोपोटामिया की सभ्यता के कालीन समकालीन मेसोपोटामिया की सभ्यता के समकालीन सभ्यता थी। कौन सी? कालीबंगा सभ्यता, ठीक है। सेल खड़ी से बनी मुहरें आदि यहाँ से साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। कालीबंगा से शवों की अंत्येष्टि के लिए तीन विधियां मिली हैं। वो कौन कौन सी तीन विधियां हैं? पूर्ण समाधिकरण, आंशिक समाधिकरण, दाह संस्कार के प्रमाण, ठीक है ना। पूर्ण समाधि, आंशिक समाधि और दाह संस्कार के प्रमाण कहाँ से मिले हैं? कालीबंगा से। यहाँ से युगल तथा प्रतीकात्मक समाधियां भी प्राप्त हुई हैं। अब देखिएगा कालीबंगा से मिले पुरातात्विक जो महत्वपूर्ण स्रोत हैं वो क्या क्या हैं? तांबे के औजार व मूर्तियां, अंकित मुहरें। तो तांबे के औजार व मूर्तियां, कालीबंगा में उत्खनन से प्राप्त अवशेषों में तांबे से निर्मित औजार, हथियार व मूर्तियां प्राप्त हुई हैं, जो ये प्रकट करती हैं कि मानव प्रस्तर युग से ताम्र युग में प्रवेश कर चुका था। पाषाण से धातु युग में वो आ गया था, और धातु भी कौन सी? तांबे की। और इसमें मिली तांबे की काली चूड़ियों की वजह से ही इसे कालीबंगा कहा गया है। अब देखिएगा अंकित मुहरें। कालीबंगा से सिंधु घाटी सभ्यता की मिट्टी पर बनी मुहरें मिली हैं, जिन पर वृषभ व अन्य पशुओं के चित्र व त्रिधव लिपि में अंकित लेख हैं, जिन्हें अभी तक पढ़ा नहीं जा सका है। वह लिपि दाएं से बाएं लिखी जाती थी। तांबे या मिट्टी की बनी मूर्तियां, पशु पक्षी व मानव कृतियां, ये सभी वस्तुएं कालीबंगा से मिली हैं, जो मोहनजोदड़ो व हड़प्पा के समान हैं। और मोहनजोदड़ो हड़प्पा के बारे में हमने पहले पढ़ा है, वहाँ पे आप इसके बारे में डिटेल से देखिएगा। पशुओं में बैल, बंदर व पक्षियों की मूर्तियां भी मिली हैं, जो पशुपालन व कृषि में बैल का उपयोग किया जाना प्रकट करता है। तोड़ने के बाट, पत्थर से बने तोड़ने के बाट का उपयोग करना मानव कालीबंगा संस्कृति में सीख गया था। बर्तन, मिट्टी के विभिन्न प्रकार के छोटे बड़े बर्तन भी प्राप्त हुए हैं, जिन पर चित्रांकन भी किया हुआ है। ये प्रकट करता है कि बर्तन बनाने हेतु चारू का प्रयोग होने लगा था तथा चित्रांकन से कलात्मक प्रवृत्ति व्यक्त करता था। आभूषण, अनेक प्रकार के स्त्री व पुरुषों द्वारा प्रयुक्त होने वाले कांच, सीप, शंख, घोंघे आदि से निर्मित आभूषण भी मिले हैं, जैसे कंगन, चूड़ियाँ।
नगर नियोजन, तो मोहनजोदड़ो व हड़प्पा की भांति कालीबंगा में भी सूर्य से तपी हुई ईंटों से बने मकान, दरवाजे, चौड़ी सड़कें, कुएं, नालियां आदि पूर्व योजना के अनुसार निर्मित हैं, जो तत्कालीन मानव के नगर नियोजन, साफ सफाई व्यवस्था, पेयजल व्यवस्था आदि पर प्रकाश डालते हैं। मोहनजोदड़ो के विपरीत कालीबंगा के घर कच्ची ईंटों के बने थे। कृषि कार्य संबंधी अवशेष, तो कपास की खेती के अवशेष कालीबंगा से मिले हैं। साथ ही मिश्रित खेती चना व सरसों के साग से भी मिले हैं। कालीबंगा से प्राप्त हल से अंकित रेखाएं भी प्राप्त हुई हैं, जो ये सिद्ध करती हैं कि यहाँ का मानव कृषि कार्य भी करता था। इसकी पुष्टि बैल व अन्य पालतू पशुओं की मूर्तियों से भी होती है। बैल व बारह सिंह की अस्थियां भी प्राप्त हुई हैं। बैलगाड़ी के खिलौने भी मिले हैं। चावल की भूसी यहाँ से मिली है और गेहूं तथा जौ की खेती के साक्ष्य भी कालीबंगा से प्राप्त हुए हैं। धर्म संबंधी अवशेष, तो मोहनजोदड़ो व हड़प्पा की भांति कालीबंगा से मातृदेव की मूर्ति नहीं मिली, जबकि कालीबंगा का जो समाज है वह मातृसत्तात्मक है। इसके स्थान पर आयताकार, वर्तुल वर्तुलाकार व अंडाकार अग्निवेदियां तथा बैल, बारह सिंगे की हड्डियां ये प्रकट करती हैं कि यहाँ का मानव यज्ञ में पशु बलि भी देता था। दुर्ग अर्थात किला, तो सिंधु घाटी सभ्यता के अन्य केंद्रों से भिन्न कालीबंगा में एक विशाल दुर्ग के अवशेष भी मिले हैं, जो यहाँ के मानव द्वारा अपनाए गए सुरक्षात्मक उपायों का प्रमाण है। कुछ पुरातत्ववेत्ता जो सरस्वती तट पर बसे होने के कारण कालीबंगा सभ्यता को सरस्वती घाटी सभ्यता कहना अधिक उपयुक्त समझते हैं, क्योंकि यहाँ का मानव प्राग ऐतिहासिक काल में हड़प्पा सभ्यता से भी कई दृष्टि से उन्नत था। प्राग ऐतिहासिक काल कौन सा था? पाषाण काल, जिसमें पाषाण के जो साक्ष्य मिले हैं, पत्थरों पत्थरों के जो साक्ष्य मिले, औजार मिले, उनके आधार पर हम अनुमान लगाते हैं, उस काल के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं, वो था प्राग ऐतिहासिक काल। खेती करने का ज्ञान होना, दुर्ग बनाकर सुरक्षा करना, यज्ञ करना आदि इसी उन्नत दशा के सूचक हैं। वस्तुतः कालीबंगा का प्राग ऐतिहासिक सभ्यता एवं संस्कृति के विकास में यथेष्ट योगदान रहा है। कालीबंगा से संबंधित जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं जो जनरली एग्जाम में पूछे जाते हैं वो देखिएगा। कालीबंगा का काल 2350 से 1750 ईसा पूर्व माना गया है। इसी प्रकार सी कार्बन फोर्टीन जो डेंटिंग पद्धति है उसके अनुसार कालीबंगा का समय 2300 से 1700 ईसा पूर्व माना गया है। स्वतंत्रता के बाद सबसे पहले उत्खनन का कार्य कालीबंगा में हुआ था। सिंधु घाटी सभ्यता की तीसरी राजधानी काल, कालीबंगा को माना गया है। पहली राजधानी हड़प्पा, दूसरी राजधानी मोहनजोदड़ो को माना गया है। सिंधु घाटी सभ्यता को कांस्य युगीन सभ्यता भी कहा गया है। मनुष्य ने जिस धातु को सबसे पहले खोजा वह धातु थी तांबा। सबसे बाद में खोजा गया धातु है लोहा। कालीबंगा का समाज मातृसत्तात्मक था, लेकिन यहाँ से मातृ देवी की मूर्ति प्राप्त नहीं होती है। यहाँ छह छेदों वाली खोपड़ी मिली है जो बताती है कि कालीबंगा में शल्य चिकित्सा पद्धति प्रचलित थी। कालीबंगा में बलि प्रथा प्रचलित थी। यहाँ से भूकंप के साक्ष्य भी प्राप्त हुए हैं। यहाँ से अंडाकार कब्र मिली है जिसको चिरायु कब्र का नाम दिया गया है। यहाँ से शतरंज के पासे तथा हाथी दांत मिले हैं तथा मिट्टी से बने मिट्टी के मनके भी मिले हैं। इस स्थल का पालतू जानवर कुत्ता था। यहाँ से स्वास्तिक चिन्ह भी मिला है। भाव चित्रात्मक लिपि जो सर्पिले आकार की वह कालीबंगा से मिली है। कालीबंगा संग्रहालय की स्थापना उन्नीस सौ पचासी में हुई थी। कालीबंगा को दीनहीन बस्ती भी कहा गया है। तो कई बार क्वेश्चन आ चुका है कि सिंधु घाटी सभ्यता में ऐसा कौन सा नगर है जिसको दीनहीन बस्ती के नाम से पुकारा गया, वो है कालीबंगा। यहाँ से समय मापक गिलास भी मिला है। कालीबंगा से खिलौना गाड़ी मिली है और कालीबंगा से ईंटों से निर्मित एक चबूतरा भी मिला है। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, हमने कालीबंगा के बारे में जो इम्पोर्टेंट बातें थी उनके बारे में यहाँ पे पढ़ा और कई क्वेश्चन ऐसे हैं जो बार बार एग्जाम में आते हैं, वो मैं आपको यहाँ पे बताना चाहती हूँ। देखिएगा क्वेश्चन है, राजस्थान में ताम्रयुगीन सभ्यता की जननी कौन सी सभ्यता है? वो है गणेश्वर सभ्यता, जो नीम का थाना सीकर में है। और जो लोहा युगीन सभ्यता वह कौन सी सभ्यता है? लोहा युगीन सभ्यता वैदिक कालीन सभ्यता है। राजस्थान में पाषाण कालीन सभ्यता कौन सी है? तो राजस्थान में पाषाण कालीन सभ्यता वह बागोर सभ्यता है। बागोर सभ्यता ये कहाँ स्थित है? भीलवाड़ा में और कोठारी नदी के किनारे पे स्थित है। कांसा किससे मिलकर बना है? कांसा है वह तांबा प्लस टिन से मिलकर बना है। प्रथम कालीबंगा सभ्यता किसे कहते हैं? तो प्रथम कालीबंगा सभ्यता सोंथी सभ्यता को कहते हैं। सोंथी सभ्यता कहाँ स्थित है? बीकानेर में स्थित है। तो धन्यवाद स्टूडेंट्स, आज हमने इस वीडियो में कालीबंगा के बारे में और कई महत्वपूर्ण बातों के बारे में जाना। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।